जब मैंने पहले कैसेट निकाली तो रॉकी मित्तल के नाम से निकाली। मेरे को एक जुनून था कि पॉलिटिक्स में काफ़ी बदलाव किए जा सकते हैं। तो मोदी जी ने वही गाड़ी रोक के पूछा, ये कौन है, ये किसका गाना है?
हम्म हम्म जी।
तो किसी ने बोला कि ये रॉकी मित्तल है, कोई हरियाणा का, उसने गाना बनाया है। तो मैं हैरान रह गया, जैसे आम आदमी से मिलते हैं तो मोदी जी मुझसे यूं मिले।
हाँ हाँ।
मोदी जी ने खुद इंस्टाग्राम पे शेयर किया था मेरा बनाया हुआ गाना कि भैया rahulgandhi को समझाओ, ये अपनी उल्टी सीधी हरकतें बंद कर दे और मैं इसके ऊपर गाने लिखना बंद कर दूंगा।
हम्म। हम्म हम्म।
आज आपके चैनल के माध्यम से कहता हूँ, एक दिन वो भी आएगा कि रॉकी मित्तल बहुत पावर में आएगा और मैं हरियाणा का नक्शा बदल दूंगा।
हाँ हाँ।
मान लो जैसे विपक्ष के लोग हैं, कहते दलित की बेटी, दलित की बेटी, मैं कहता हूँ बेटी बेटी होती, और ये कहीं पे भी नहीं लिखा कि हम आड़त खत्म करने वाले हैं।
छुप छुप rahulgandhi यारो, छुप छुप rahulgandhi यारो, खूब रोता है, खूब रोता है। सपनों में दिखता मोदी ना राहुल सोता है।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं नरेश कौशल, दैनिक Arth Parkash मीडिया ग्रुप की ओर से आज आपको रूबरू करा रहा हूँ एक बहुत ही मनोहारी, एक बहुत ही रोचक शख्सियत के साथ। एक ऐसी शख्सियत जो बचपन में खेतों में, खलिहानों में पली बड़ी हुई, लेकिन विधि को कहिए या उनकी लगन को कहिए या उनकी रुचि को, वो खेत खलिहानों से चलती हुई यात्रा जो है वो जा बड़ी एक संगीत की दुनिया में, ऐसी दुनिया जिसमें हजारों गाने जिनके वीडियो बनाए गए, कैसेटें बनाई गई, एल्बम बनाई गई। उनका नाम है रॉकी मित्तल। रॉकी मित्तल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे स्टूडियो में आप आए।
नमस्कार।
तो मैं रॉकी मित्तल जी से अपना पहला प्रश्न करने से पहले आपको फिर थोड़ी सी एक, अ, मुलाकात बैकग्राउंड के तौर पे अपने दर्शकों श्रोताओं को ज़रूर बताना चाहूँगा। मित्तल साहब जो हैं ये एक जुनून है इनको आप कह सकते हैं संगीत का, इनके सिर चढ़ बोलता है अगर कहूँ मैं जो संगीत है, तो वो संगीत खेत खलिहानों से संगीत, म्यूज़िक और म्यूज़िक के बाद वो इनको ले आया राजनीति की दुनिया में। तो वो राजनीति की क्या दुनिया है वो हम सवाल जवाब के बीच ही करेंगे। तो हम अपना सवाल यहीं से रॉकी साहब शुरू करते हैं। अ, अ, मैंने जैसे कहा खेत खलिहान, संगीत, गीत संगीत और उसके बाद राजनीति, ये क्या धंधा है? ये कोई जुड़ती तो है नहीं बात, ये सुर और ताल तो जुड़ता नहीं है राजनीति का और म्यूजिक का।
देखो, मैं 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 कैथल डिस्ट्रिक्ट के एक छोटे से गांव में पैदा हुआ, बाबा लदाना गांव में।
जी जी।
बड़ा ऐतिहासिक गांव है।
जी।
और बचपन में मैं तीसरी चौथी क्लास में ही चुटकुले गाता था, गाने गाता था।
जी।
और मेरी एक वो था कि मैं जब भी टीचर पूछते थे कि तुम बड़े हो क्या बनोगे, मैं बोलता फिल्मों में जाऊंगा।
जी।
मैं पढ़ाई लिखाई में ज़्यादा होशियार नहीं था।
हाँ। जी।
तो जब हमारे गुरुजी मेरे को थप्पड़ मारते कि यार तुम्हें एबीसी तो आती नहीं है, तुम फिल्मों में एक्टर बनोगे।
हाँ।
और जैसे मैंने दसवीं की तो पापा ने मेरी को किराना का होलसेल का काम करवाया।
हाँ हाँ। ओके।
तो होलसेल का काम करवाया तो बोलता, तो फिर मैंने रातों रात एक दिन रिश्तेदारी में गए हुए थे पापा जी सारे परिवार, तो मैंने रातों रात वो सारा सामान बेच के और कैस्टों का सीडी का और का ये हमारी अपनी दुकान, किराना की होलसेल की दुकान थी।
जी। किसका सामान जरा बताइए किस चीज़ का, क्या चीज़ थी? किराना की दुकान थी।
हाँ, तो बेचकर और मैंने म्यूजिक का काम चालू कर दिया,
उनके मतलब यानी कि इनके माता पिता किसी विवाह शादी या किसी समारोह में गए हुए थे और मित्तल साहब ने पीछे से किराना का सारा सामान बेचकर अपना म्यूजिक का काम।
म्यूजिक का काम चालू कर दिया। जब पापा आए तो देखते हैं कि अरे हमारी किराने की दुकान होती थी वो कहाँ है।
हाँ। जी।
तो फिर मेरे को बोला कि कहाँ है अपनी दुकान। मैं कहा जी वो तो मैंने ऐसे बेच दिया सारा सामान। तो पापा ने बोला ये क्या है, ये कोई बनियों का काम होता है, ये गाने बजाने वाला काम चला दिया तूने, शर्म आनी चाहिए तुम्हारे को, तुम्हारी शादी कौन करेगा।
जी। हाँ। जी। हाँ।
मैंने बोला पापा मैं किराना काम नहीं कर सकता और मैं म्यूजिक के लिए बनाऊँ।
ओके।
और उसके बाद कुछ सिंगरों से मैंने तालमेल बिठाए, मेरे गांव के थे, और मैंने जो कैस्टें निकाली, मित्तल कंपनी बनाई और रातों रात हिट हो गया।
जी। हाँ हाँ। जी।
अरे उन्नीस साल की उम्र में ही मैं प्रोड्यूसर बन गया, डायरेक्टर बन गया।
जी। ओके।
और उसके बाद मैं मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा और कम से कम दस हज़ार गाने मैंने बनाए, राजस्थानी, हरियाणवी, यूपी के, हिमाचल के, हर जगह, जे एंड के, मान लो हर जगह बनाए।
हम्म हम्म। ओके। जी। जी। हम्म
उसके बाद फिर जब मुझे लगा कि हिंदू तब पीछे जा रहा है और जैसे ईसाईकरण करना, congress का इतने घोटाले करना, तो फिर मैं गुजरात गया।
जी। जी। जी जी जी।
तो गुजरात जाके मैंने मोदी जी के बारे में जाना और 2012 में मैंने गाना लिखा पीएम बनेगा नरेंद्र मोदी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
और फिर सर मैं 2013 में जब मैंने गाना रिलीज किया पीएम बनेगा नरेंद्र मोदी, तो उस टाइम मेरा थोड़ा सुर्खियों में आ गया।
तो हम ये बात जो आप अभी बता रहे हैं, इससे पहले कुछ हमारी यात्रा अधूरी रह गई। हम दर्शकों को पहले उससे आपका जो है परिचय ज़रूर करवाना चाहेंगे, क्योंकि ये यात्रा जो आपकी शुरू हुई फिर तो आप बुलंदियों पे कहाँ पहुँचे हैं वो हम अपने दर्शकों को बताएंगे। मैं आपको वहीं उन्नीस साल की उम्र में ला रहा हूँ, जहाँ से आपने हिमाचली, राजस्थान के और कई दुनिया भर के गाने जो हैं आपने वो बनाए। उस वक्त तक आपका राजनीति में कोई ना कोई ठौट था, ना कोई ठिकाना था।
मेरे दादे परदादा, मेरे बापू भाई कोई राजनीति में दूर दूर तक नहीं है।
हाँ। तो और दूसरी बात यह है कि आपका नाम जो है वो रॉकी मित्तल है। ये जो वैसे म्यूज़िक के बारे में जो है कहा जाता है कि रॉक म्यूज़िक होता है, वो वो इससे मिलता जुलता है, लगता नहीं कि आपके माता पिता ने रखा है, ये कैसे हुआ ये नाम?
<laughs> मेरे दादाजी ने मेरा नाम जयबगंज रखा था।
जी।
तो बचपन में मेरा नाम जैसे शॉर्ट नाम रखा रॉकी, होता कोई कोई रॉकी नाम होता है क्या, तो अध्यापक बोले, कहते आजकल की ऐसे ही इनकी माता ने रख दिया होगा, पता नहीं क्यों रख देते हैं ऐसे नाम, ऐसे नाम तो अंग्रेजों के होते हैं।
हाँ। ओके। हाँ।
तो जय भगवान नाम रखा।
रॉकी हाँ। ओके।
तो जब मैंने लगा जय दस
आपने रॉकी पहले ही रखा हुआ था जय भगवान से?
नहीं, बाद में रखा मैंने।
ओके।
जब फिर मेरे को दोबारा याद आया, मैं जय भगवान याद तो फिल्म इंडस्ट्री में चलेगा नहीं, तो फिर मैंने दोबारा से वही बचपन का नाम यूज किया, रॉकी मित्तल प्रेजेंट्स।
हाँ। जी जी। हाँ हाँ।
जब मैंने पहले कैसेट निकाली तो रॉकी मित्तल के नाम से निकाली, तो वो एक एक करके हिट हो गई।
ओके। वो कैसेट जो पहली थी उसका नाम क्या था और उसका
हाँ, वो कैसेट का नाम था नज़ारा भाभी का खुराट की, वो हरियाणवी एल्बम थी।
हाँ, उसके दो लाइनें जरा सुनाए।
तो वो हरियाणवी इतनी ज़बरदस्त थी कि उन टाइमों में पंद्रह रुपए की कैसेट बिकती थी और वो कैसेट ब्लैक में पचास रुपए तक बिकी।
हाँ हाँ। जी। ओके।
तो वो नाथीराम, वो एक नाथीराम था, वो जेंट्स की आवाज़ निकालता था, तो धर्मली था, वो था जेंट्स, लड़की की आवाज़ निकालता था।
हाँ हाँ। वो लड़की वो दो पंक्ति आप दोनों की सुना सकते हैं आप या?
वो एक गाना था, अरे अरे मेरी सैर जान की तैयारी के लियावेगी तू नारी, वो गाना मेरा बड़ा पॉपुलर हुआ था।
हाँ। हाँ,
और एक उसके बाद फिर मैं हरियाणवी गाने बनाता रहा। मैंने काफ़ी कलाकारों को भी मौका दिया, कम से कम ढाई सौ कलाकारों को मौका दिया।
ओके। Okay okay.
फिर हिमाचल का मैंने काम किया, मान लो एमपी में काम किया, गुजरात में, यूपी में, हर जगह काम किया, लेकिन हर जगह मैंने उसके झंडे गाड़े।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। तो मित्तल साहब ने जो है, जो हरियाणा कला के क्षेत्र में सभी जानते हैं कि बड़ा समृद्ध रहा है, बड़ा योगदान रॉकी जी का इस क्षेत्र में रहा है। और इनकी जैसा कि खुद भी बता रहे हैं, मैं भी ज़रा आप दर्शकों को बताना चाहूँगा कि दो कंपनियाँ, एक सुरताल और दूसरी जो थी मित्तल एंड कंपनी, ये इन्होंने बड़ी ही कम उम्र में, जिस उम्र में बच्चे खेलते कूदते हैं, यानी कि अपने टीन एज ख़त्म होते होते कह लीजिए, या टीन एज में ही गाना बजाना तो बचपन से ही या स्कूल टाइम से भी गाते रहे हैं। तो ये तो इनका रहा एक यात्रा, जो इनका किशोरावस्था की यात्रा या इनका जो जुनून जैसे था म्यूजिक का, वो पूरा करने की बात। उसके बाद एक संयोग होता है जीवन में, किसी उतार चढ़ाव का, कोई दिशा बदलने का, वो ऐसा संयोग जो हमें तो मालूम है, हम आपके श्रीमुख से अपने दर्शकों को बताना चाहेंगे कि ऐसी क्या संयोग ऐसा हुआ कि आपका जो, जो आप खेत खलिहान थे कैथल के, वहाँ से चलते चलते आप कहाँ गुजरात पहुँच गए और गुजरात के बाद आप राजनीति के क्षेत्र में जो गाने का, किसी पार्टी के लिए लिखने का और अब का जो आपका जो ओहदा है वो भी हम बताना चाहेंगे। तो ये यात्रा कैसे यहाँ से आपका परिवर्तन आया या कैसे दिशा बदली आप?
मेरे को एक जुनून था कि पॉलिटिक्स में काफ़ी बदलाव किए जा सकते हैं।
जी।
और एक दिन रात को मैं लेटा हुआ था तो मेरे दिमाग में आया कि अगले प्रधानमंत्री यदि मोदी जी बन जाएं तो देश का कायाकल्प हो सकता है।
हाँ हाँ। हाँ। ओके।
तो ऐसे ही दिमाग में आया और मैं उनके बारे में इतना जानता भी नहीं था। फिर जानने के लिए मैं गुजरात गया और तीन चार दिन वहाँ से लोगों से मैं मिला, तो भी मोदी जी क्या क्या करते हैं, तो लोगों ने बहुत कुछ बताया।
ओके। हाँ हाँ। ओके। ओके।
तो फिर मैंने आके बारह में ही गाना बनाया, पीएम बनेगा नरेंद्र मोदी।
हम्म।
मैंने bjp के कई लीडरों को दिखाया, कई लीडरों ने तो बल्कि मेरे को धमकाया कि यार क्या ऐसी कैसी बात करते हो, सुषमा जी हैं, आडवाणी जी हैं, arunjaitley जी हैं, गडकरी जी हैं, राजनाथ जी हैं, तो कई ऐसे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ, हम्म,
तो आप कैसी बात कर रहे हो, वो कैसे प्रधानमंत्री बन सकते हैं?
जी।
आप तो बेवकूफ़ हो, आपने गाना बनाया।
हाँ, हाँ।
तो मैंने कुछ नहीं बोला। तो फिर मैंने क्या किया, बारह के दिसंबर के अंदर मैंने गाना को वीडियो बनाया।
वो गाना तो जरूर सुनना चाहेंगे।
तो वो गाना था पीएम, वो था पीएम बनेगा नरेंद्र मोदी, नंबर वन हो इंडिया हमारा।
दो, दो पंक्तियाँ इधर से।
तो ये गाना जैसे मानो मार्केट में मेरे में आया तेरह में, और तेरह में जैसे एक अधिवेशन था सूरजकुंड के अंदर, तो किसी जुनूनी आदमी ने, मोदी भक्त ने, मोदी भक्त बहुत थे, तो बड़े लाउड स्पीकरों में चलाया।
जी। जी। हम्म। जी।
तो मोदी जी ने वही गाड़ी रोक के पूछा ये कौन है, ये किसका गाना है?
हम्म, हम्म। जी।
तो किसी ने बोला कि ये रॉकी मित्तल है, कोई हरियाणा का, उसने गाना बनाया है।
ओके।
तो वहाँ पे मोदी जी ने कई लीडरों से पूछा कि रॉकी मित्तल को कौन जानता है?
हम्म।
तो कंवरपाल जो हमारे पहले स्पीकर थे, इस टाइम शिक्षा मंत्री हैं, तो उन्होंने बोला कि मैं जानता हूँ, मैंने गाना सुना है।
जी। हाँ।
तो उन्होंने बोला कि मैंने उसको बुलाओ।
ओके।
तो कंवरपाल जी ने बोला जी वो ढाई सौ तीन सौ किलोमीटर दूर रहते हैं, वो आज तो नहीं आ पाएंगे।
हाँ, हाँ। ओके।
तो उन्होंने बोला कि कल चार बजे बुलाओ।
ओके।
जब उनका कॉल मेरे पास आया तो मेरी खुशियाँ कोई ठिकाना नहीं रहा।
हम्म।
मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लोगों में लड्डू बांटे कि यार जिसको मैं भगवान मानता हूँ उसने मेरे को बुलाया है।
ओके। ओके।
अभी तो एक गाना रिलीज हुआ है।
जी।
जब अगले दिन मैं वहाँ पे गया तो मैं हैरान रह गया, जैसे आम आदमी से मिलते हैं तो मोदी जी मुझसे यूं मिले और पैंतालीस मिनट की मुलाकात थी।
ओह।
और काफ़ी रतनलाल कटारिया जी भी थे, राम का rambilassharma जी, काफ़ी लीडर थे वहाँ पे, पूरा अधिवेशन था और अलग रूम के अंदर काफ़ी देर बात हुई।
वहाँ पे बातचीत का लब्बो-लुबाब क्या था आपका?
तो जैसे उन्होंने बोला कि तूने क्या सोच के बनाया गाना ये कि मैं पीएम बनूंगा?
जी।
तो कहता मुझे तो नहीं ख्याल वो, वो मैं मैंने बोला जी मेरी आत्मा मानती है, मेरा दिल मानता है कि आप पीएम बनोगे।
जी। हाँ, हाँ।
फिर बोला कि तुम्हें पैसा लगाने की क्या जरूरत है?
जी।
मैंने बोला कि मैं आपको भगवान मानता हूँ और जब तक आप पीएम नहीं बन जाते हर महीने आपका एक गाना बनाऊंगा।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
और आप यकीन करें जब तक मोदी जी पीएम नहीं बने मैं बत्तीस गाने बना चुका था।
ओके।
और उन टाइम में मेरा गाना बड़ा सुर्खियों में आया था, आई मोदी की आंधी टेंशन में soniagandhi, लूट लिया देश सोनिया ताई ने वगैरह ऐसे।
जी।
जैसे एक था गुजराती मैंने दो गाने बनाई और एक एक करके मैं ऐसे गाने बनाता गया और congress की पोल खोलता रहा।
जी, जी, जी।
मेरे पास उस टाइम धमकियां भी आई, लेकिन मैं धमकियों की परवाह ना करते हुए मैंने पूरे देश में प्रचार किया।
जी। हाँ। जी, जी, जी।
उन टाइमों में दो तीन तो गाड़ी मैंने यूज की, यानी कि मेरी खराब हो गई, लेकिन मैं काम करता रहा।
ओके। हाँ। अच्छा, अच्छा। मित्तल साहब, एक बड़ी रोचक कहावत है, आप पे पूरी उतरती है खरी वो। वो कहते हैं घर फूक तमाशा देख, ऐसा होता है, कहते हैं कई बार। और आपका तो जैसे आपने आपका व्यक्तित्व का खुद ही आपने परिचय दे दिया कि घर वाले गए हुए थे बाहर और आपने उठा के किराना का सारा सामान बेच दिया और गीत संगीत का प्रोग्राम ले आए वहाँ पे।
तो हमने तो यहाँ तक सुना है कि आपने मोदी जी के कहने के बावजूद कि भैया क्यों ऐसा करते हो, मैं अपने दर्शकों को फिर स्पष्ट कर दूं कि रॉकी जी ने किसी सियासतदान से पैसे लेकर ये म्यूजिक का काम नहीं की। जो मैंने अभी दस हज़ार कैसेट या एल्बम की बात की है, वो सब इन्होंने खर्चे कैसे किए उसी का मैं एक आपको उदाहरण देना चाहता हूँ। बड़ी रोचक बात है और बहुत कम लोग ऐसे जुनूनी होंगे, ऐसे त्यागी कह लीजिए या अपने फन के लिए ऐसे कुर्बानियाँ देते होंगे कि पांच प्लाट, अगर मैं गलत हूँ तो आप काट देना, मेरा कुछ जहाँ तक मैंने मेरे याद है।
नहीं, आपको कैसे पता नहीं बताऊंगा।
ये देखिए, मैंने आपको पहले बताया कि जब हम एक तो हम किसी को ऐसी शख्सियत को बुलाते हैं तो एक हमारी भी परीक्षा होती है, हम भी उस परीक्षा के लिए तैयारी करते हैं थोड़ी बहुत, लेकिन आपके बारे में दुनिया जानती है, आपको शायद इस बात का इल्म ना हो। तो पांच प्लाट, तीन चार गाड़ियां तोड़ दी आपने म्यूजिक के लिए, इतना जुनूनी आदमी। तो ये जो फोबिया है आप कहिए, संगीत का ही फोबिया है कि इसको हम मोदी का फोबिया भी कहें आपको?
एक्चुअली ये ना मेरे किसी दोस्त ने बता दिया था कि वो कोई ज़मीन नाम करने की बात थी, तो मेरा भाई बोला कि रॉकी भाई के नाम करवा देते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
तो मेरे बापू ने बोला कि ये यार ये पहले की तरह बेच के खा जाएगा, पहले इसके नाम पांच प्लाट थे, ये भी बेच देगा।
हम्म। <laughs> जी।
तो कोई मेरा दोस्त सुन रहा था, तो वो मीडिया वाला था, तो उसने पता नहीं कैसे छाप दिया कि रॉकी मित्तल की तो ये दुर्दशा है, जितने इसके नाम प्रॉपर्टी थी सारी बेच दी।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। जी।
उसके बाद खैर सालों साल मेरे नाम कोई प्रॉपर्टी भी नहीं करवाई घर वालों ने।
हाँ हाँ।
तो मेरे को एक जुनून ये था कि मैं, मेरा देश बचेगा, मेरा धर्म बचेगा, तभी मेरा जीने का अधिकार है।
हाँ नहीं, आपके ये जुनून की जो बात की आपने कि आप पहले से ही कोई जैसे rahulgandhi है या सोनिया है, आप किसी व्यक्ति के पर्सनली खिलाफ नहीं, लेकिन एक विचारधारा या हिंदू विचारधारा कह लीजिए, तो उसके ऊपर भी आपने शुरू में जब आप ना राजनीति में गए थे, अपने ही ढंग से आप बैठे बैठे ऐसे कुछ शुरुआती तौर पे ऐसे गाने कुछ ऐसे भी बनाए आपने, और ख़ास करके वो जो राहुल के बारे में भी और दूसरा एक दो गाने आपने ऐसे बनाए जो बड़े रोचक भी हैं।
नहीं, मैंने पहले मैं ये मैंने बाद में बनाए।
हाँ।
पहले मैं म्यूजिक इंडस्ट्री चलाता था, उसमें प्रॉफिट भी वो था, वो इनकम था और राजनीति में नहीं था।
जी। हाँ हाँ, तब आप राजनीति में नहीं थे ना। हाँ, मैं वही कह रहा हूँ।
पीएम बनेगा नरेंद्र, उसके बाद वो जब गाना आया था मेरा लूट लिया देश सोनिया ताई ने, तो वो बड़ा हिट हुआ था।
हाँ। क्या जी, जो दो दो लाइनें तो सुनाइए।
वो गाना था मेरा लूट लिया देश सोनिया ताई ने। तो फिर उन्होंने मेरे ऊपर केस किया एक लड़के ने कि आप इनको ताई कैसे कह सकते हो।
ओके। जी।
मैंने बोला कि मैं हरियाणवी हूँ, हमारी संस्कृति है, क्योंकि सोनिया जी मेरी माँ से बड़ी हैं और जो मेरी माँ से बड़ी है वो मेरी ताई लगी, तो उसका कुछ नहीं हुआ।
हाँ। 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 हाँ हाँ। जी।
फिर जब संसद के अंदर rahulgandhi जी ने आंख मारी, तो वो गाना फिर मैंने बनाया, सोनिया का बच्चा अकल का कच्चा संसद में अख मारे, फुकरा है rahulgandhi यारो करता गंदे गंदे सारे।
हाँ, वो वो गाना जो था। हाँ। हाँ।
क्योंकि इतनी बड़ी देश की बड़ी सबसे बड़ी महापंचायत और उसके अंदर वो जाके आंख मार रहा है, तो मेरे से तो रहा नहीं गा, और उसके अंदर गाना बनाया।
हाँ। जी। हाँ, हाँ।
तो एक बंदे ने मेरे पे केस किया, एक नहीं कई बारह केस हुए थे।
ओके।
मैंने उनको एक ही बात बोली कि भैया rahulgandhi को समझाओ, ये अपनी उल्टी सीधी हरकतें बंद कर दे और मैं इसके ऊपर गाने लिखना बंद कर दूंगा, गाने गाने बंद कर दूंगा।
हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
एक बंदा कहता है कि मैं प्रधानमंत्री बनना चाहता हूं, और सर वो विपक्ष की भूमिका निभा नहीं सकता।
हम्म। जी। अच्छा, मैं मित्तल साहब आपको दोबारा से आपको वो सूरज कुंड वाले साइड में जैसे आपने बात करी थी उसके साथ ही जुड़ी हुई बातें करना चाहता हूँ। आपका जो प्रोफाइल है उसमें ये भी है कि आप गुजरात के एक बार नहीं दो दो इलेक्शन लोकसभा के विधानसभा के वो आप लड़ा के हाँ दो गाँव प्रचार किया, वहाँ गए, वहाँ पे आपने अ, कैसा प्रचार किया होगा?
दो लोकसभा दो विधानसभा।
क्या सिर्फ म्यूजिक का ही प्रचार किया या क्या आपने भाषणबाजी की वहाँ पे?
नहीं देखो, मैं आगे डायलॉग बाजी करता था, जैसे विपक्ष के ऊपर हमला बोलना और उसके ऊपर गीत गाना।
जी। जी। जी।
जैसे मोदी जी के आने से एक डेढ़ घंटा पहले हमारा प्रोग्राम रहता था, और जैसे कई बार तो मैंने तीन तीन रैलियों को भी काम किया है।
हम्म, हम्म। जी।
जैसे मोदी जी आने वाले हैं, मैंने एक घंटा पहले वहाँ से छोड़ के चला गया, दूसरा अटेंड कर लिया, तीसरा अटेंड कर लिया।
ओके।
ऐसे मैंने हरियाणा में भी किया है।
ओके।
और उन टाइमों में 2014 में मुझे इतना जुनून था, कश्मीर से कन्याकुमारी तक मैंने काम किया, उधर मणिपुर तक काम किया और गुजरात तक काम किया।
हम्म, ओके। तो ये जाने आने का खर्चा वर्चा सब ये?
मैं जहाँ भी 300 किलोमीटर के एरिया में तो खर्चा खुद ही करता था, और जहाँ बाहर की बात आती थी वो लोग बुला लेते थे, पैसा मैं नहीं लेता था, वो खुद पार्टी वाले बुला लेते थे, लेकिन मैं पैसा कभी नहीं लेता था।
अच्छा। गुजरात, गुजरात जाने का अच्छा। ओके।
और खाना पीने का भी मैं जेब से ही करता था, मैंने कभी किसी से कोई पैसा नहीं लिया आज तक।
ओके।
और इसलिए फिर मेरे को तब जुनून था उस टाइम कि मोदी जी पीएम बनने चाहिए, पीएम बनने चाहिए, और वो बने तो सबसे ज़्यादा उस टाइम लगता है मुझे खुशी हुई होगी, क्योंकि मैंने पहले घोषणा दी थी।
हम्म, हम्म। एक बड़ी रोचक बात है, आजकल जो राजनीति है उसको तो व्यापार या व्यवसाय ही माना जाने लगा है। कोई ज़माना था जब देश आज़ाद हुआ था, तब हम कहते थे कि ये समाज की सेवा है। और आप जो म्यूज़िक में अच्छी, आजकल अच्छा धंधा है ये संगीत का, आप शादियों में, विवाह शादियों में, दूसरा, और आजकल की यंगस्टर जो है बहुत, और रॉकी नाम की चीज़ें तो बहुत सुनते हैं वो। तो ऐसे में कमाई धंधा छोड़ के राजनीति में, और राजनीति में लोग आते तो कमाने के लिए हैं, लेकिन आपका जो व्यक्तित्व है, जो आपकी बातचीत है, या हमें जो पता चला है इस सेक्रेटरीट से हमें बातें पता चलती हैं कि आप मतलब घर फूंक जो तमाशा देख वाले में बात कर रहा हूँ कि ऐसा क्या जुनून है कि राजनीति में भी आ गए लेकिन कमाने के लिए नहीं।
सच बोलूँ सर, मैं बदलाव के लिए राजनीति में आया था।
जी। जी।
मुझे तो इतने बड़े पद की वो भी नहीं थी कि मैं इतने बड़े पद पे जाऊंगा, और मोदी जी की कृपा रही और सीएम साहब का बड़ा प्यार आशीर्वाद रहा और ये मिला।
जी। हम्म, हम्म।
लेकिन मेरे दिल में आज भी बहुत जुनून है।
जी।
लेकिन मैं एक याद आती है, एक बार लोकसभा के अंदर आदित्यनाथ योगी जी रोए थे,
हम्म। हम्म। अच्छा।
असली में रोए थे, उन्होंने बोला था कि एक दिन मेरा भी आएगा और मैं काम करके दिखाऊंगा, और उन्होंने दिखाया।
हम्म, हम्म। जी।
मैं आज आपके चैनल के माध्यम से कहता हूँ, एक दिन वो भी आएगा कि रॉकी मित्तल बहुत पावर में आएगा और मैं हरियाणा का नक्शा बदल दूंगा और देश के अंदर एक अहम रोल अदा करूंगा।
हाँ, हाँ। रॉकी जी, आपकी शायद अतिशयोक्ति ना कहे, आपकी प्रशंसा होनी भी चाहिए और आपकी बातें भी बड़ी उपलब्धियां हैं तो उनके लिए। लेकिन आपने क्योंकि अभी yogiadityanath की बात की है, तो आपको शायद ये असुविधाजनक लगे या सुविधाजनक मुझे नहीं मालूम, लेकिन जो आज के हालात हैं, जो हाथरस, हाथरस में हुआ है या और एक दो जगह पं-, राजस्थान में भी हो रहा है, तो आज के ऐसे हालात में जहाँ महिलाओं से, लड़कियों के साथ इतना असुरक्षा, इतना अन्याय हो रहा है, मोदी जी खुद जब यूपी में सरकार समाजवादी पार्टी की थी तब वो खुद कहा करते थे कि यहाँ महिला बाहर नहीं निकल सकती। तो ऐसे हालात में एक आप क्योंकि रचनाकार हैं, आप पहले एक कवि हैं, कवि का हृदय कोमल होता है और वो किसी पार्टी से नहीं जुड़ा होता, तो इस बारे में आपकी क्या राय है जो आज की परिस्थिति है?
देखो सर, मैंने महिलाओं के लिए हरियाणा में एक प्रोग्राम चलाया था, सीएम साहब ने चलाया था प्रोग्राम महिला सुरक्षा के ऊपर।
जी। जी। जी जी।
उस टाइम दुर्गा शक्ति, दुर्गा ऐप, काफ़ी चीज़ें बनी थी और महिला सुरक्षित भी रही उसके बाद। और मैं पूरे हिंदुस्तान में एक बात कहना चाहता हूँ, पूरे हिंदुस्तान का पुलिस का तंत्र एक होना चाहिए। कई अपराधी यहाँ पे अपराध करके दूसरी स्टेट में भाग जाते हैं, तीसरे में भाग जाते हैं।
हम्म, हम्म।
खासकर महिलाओं के मामले में पूरे हिंदुस्तान की पुलिस का एक चैनल होना चाहिए और वो एक चैनल पे काम करे और महिलाओं का सम्मान के लिए एक अलग सा सिस्टम बनना चाहिए।
हम्म, हम्म।
हरियाणा में सीएम साहब ने बहुत अच्छा मान लो शुरुआत की और काफ़ी अच्छे रिजल्ट है।
हाँ, वो तो है।
जैसे समाजवादी पार्टी थी, congress थी, बसपा थी, उन टाइमों के अंदर अंधेरगर्दी, गुंडागर्दी, फिरौती का आलम था, कब्जों का, रेप का, इन चीज़ों का।
जी। हाँ। हाँ, हाँ।
लेकिन योगी जी की बात आती है, उन लोगों ने उनके ऊपर कम से कम नब्बे परसेंट कंट्रोल किया।
अच्छा।
और कोई भी चीज़ है, मान लो अभी साढ़े तीन साल हुए हैं सर, कोई भी चीज़ है उसको आहिस्ता आहिस्ता गलत कामों को डैमेज किया जाता है। और मान लो, मान लो छुटपुट घट, मान लो ये बहुत बड़ी घटना है, बेटी का मान लो जो इसका घटनाक्रम हुआ, तो ये सबकी बेटी है।
जी। जी।
और कई मान लो जैसे विपक्ष के लोग हैं, कहते दलित की बेटी, दलित की बेटी। मैं कहता हूँ बेटी बेटी होती है।
मैं आपकी बात को थोड़ा सा बीच में, क्यों ताकि आप उत्तर आप पूरा ही दे दें समग्र रूप में, इसी प्रश्न को बीच में चल रहा। yogiadityanath के बारे में आपने कहा है कि वो उन्होंने बड़ा अच्छा काम पहले किया है। मैं यहाँ पे दर्शकों को ये भी याद करा दूंगा, क्योंकि दर्शक हमारे बड़े सजग हैं, हमारे श्रोता, कि यूपी में जब yogiadityanath आए तो बड़ी दहशत हुई गुंडागर्दी करने वालों में। फेक एनकाउंटर के नाम कथित, मैं कहूँगा मुठभेड़ हो सकता है वो सचमुच की हो या मैं नहीं कह सकता, लेकिन गुंडों को जो है नकेल डाली गई, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन वो जो दौर था वो कुछ ठहराव आ गया है। वो एनकाउंटर वाली या मुठभेड़ों वाली बात सच्ची या झूठी, वो अब कभी अखबारों में ना सुनाई दी, क्या बात होगी?
नहीं, अभी तो सर कई गैंगस्टर के खिलाफ उनकी बिल्डिंगें गिराई जा रही हैं, उनके लोगों को पकड़ा जा रहा है।
जी। जी।
पता क्या है, कोई भी मान लो किसी बहन के साथ, किसी बेटी के साथ कोई रेप होता है, कोई छेड़खानी होता है, कोई भी घटनाक्रम होता है, इसको सर सबसे बड़ी तो एक राजनीति का ज़्यादा मुद्दा नहीं बनाना चाहिए।
जी। हाँ हाँ। जी।
उस पर यह होना चाहिए कि हुआ क्यों और उनको सज़ा क्यों नहीं मिली।
जी। जी।
अब जैसे मैं rahulgandhi जी को कल देख रहा था, भाई वो एक गिरना, एक ड्रामेबाजी करना, वो गलत है राजनीति में।
हम्म हम्म। जी।
उन्होंने बोला मैं पैदल चला जाऊंगा। मैं ये पूछना चाहता हूँ, अजमेर के अंदर जो बहन के साथ हुआ तो वहां पे वो क्यों नहीं गए? उसकी तो अपनी सरकार है।
हाँ। जी।
वो कहते हैं कि हमारे को यहाँ तो रोक दिया, वहां तो उसकी सरकार है, वहां तो कोई रोकने वाला नहीं है।
जी। जी जी।
मैं पूछता हूँ कि अजमेर में वो क्यों नहीं गए, क्यों priyankagandhi जी नहीं गए?
हम्म हम्म। हम्म
ये ड्रामेबाजी नहीं होनी चाहिए और सीरियस मैटर है, ये पूरे देश की सुरक्षा का मैटर है, महिलाओं का मैटर है, बहनों का मैटर है।
हम्म।
इसको सारी पार्टियों को इकट्ठे होकर मंथन करना चाहिए, कहीं पे भी हो, कि आगे से ऐसा नहीं होना चाहिए।
जी जी। आपने क्योंकि करंट टॉपिक की हम बात पे आ गए, क्योंकि आदित्यनाथ जी की आपने बात चलाई थी, तो एक करंट टॉपिक और है, उससे भी मैं आपकी राय में जानना चाहूँगा कि आज पूरे देश में ख़ास तौर पे पंजाब और हरियाणा, जिसको हम कहते हैं खाद्यान्न का पिटारा, वहाँ पे एमएसपी को लेकर बहुत बड़ा आंदोलन चल रहा है। तीन अध्यादेश थे जो आज कानून बन चुके हैं। वो कानून बनने के बाद जो एमएसपी उसमें कुछ नहीं लिखा गया है वर्ड, तो उसी को लेकर जो आंदोलन चल रहा है। किसानों का कहना यह है कि ये हमारे पर और आड़तियों पर एक तरह का कुठाराघात है। मैं यहाँ दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगा कि रॉकी मित्तल खुद किसान हैं, इनकी काफ़ी ज़मीन है, इनकी जॉइंट फैमिली के पंद्रह सदस्य इकट्ठे रहते हैं और ज़मीन के साथ साथ ही आड़त का काम भी खुद करते हैं। तो ऐसे हालात में आपका क्या कहना है कि जो पंजाब और हरियाणा में किसान और आड़ती असुरक्षित महसूस कर रहे हैं, इसमें आपकी क्या राय है?
देखो, एक समझाने की बात होती है, कई बार कोई चीज़ होती है हम एकदम समझा नहीं पाते, और कई बार विपक्ष के जैसे congress के लोग इसके अंदर इन्वॉल्व हो गए या दूसरी पार्टियों के लोग इन्वॉल्व हो गए, वो समझना भी नहीं चाहते।
जी। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
अब मार्केट फीस पहले चार परसेंट होती थी, आज वो एक परसेंट हो गई।
जी। जी। जी।
इससे टोटल भ्रष्टाचार खत्म होगा और जो बीच की अफसरशाही थी वो भी खत्म होगी।
हम्म हम्म। जी। जी।
और ये कहीं पे भी नहीं लिखा कि हम आड़त खत्म करने वाले हैं। अब एमएसपी की बात थी, अब गेहूं का भी रेट दे दिया, अब धान भी खरीदी जा रही है, बाजरे का भी रेट दे दिया, सरसों का भी रेट दे दिया, एमएसपी तो खत्म की ही नहीं है।
नहीं, पर आप तो देखो ऐसे मत करिए, जो आपने दूसरी गेहूं के और धान के अलावा जो आप फसलों की बात कर रहे हैं वो एम एस पी का रेट तो बहुत जगह नहीं मिल रहा, ये एक रिकॉर्ड की बातें हैं।
नहीं, अभी भी बाजरे, मैंने कल ही एक लेटर जारी किया है, मैं आपको दे भी दूंगा कि उसके अंदर एम एस पी के सबके रेट हैं।
जी जी। नहीं वो है, रेट तो तय है।
और मेरी बात सुनो, जिंदगी के अंदर एक बात बता देता हूँ मैं, आने वाले टाइम के अंदर मैं तो बल्कि ये भी कहता हूँ कि जैसे हरियाणा है, हरियाणा के पास दिल्ली पड़ता है और दिल्ली के पास चंडीगढ़ भी पड़ता है, और हम एक ऐसी जगह बैठे हैं कि तीन तरफ से हरियाणा के हरियाणा लगता है दिल्ली के।
जी। हाँ, जी। हम्म हम्म। जी।
हम यदि यहाँ पे अलग अलग तरीके की, मैं तो कहता हूँ सरकार को कुछ ऐसा बनाना चाहिए, एक कोल्ड स्टोर बनने चाहिए।
हाँ।
इस टाइम आलू चालीस रुपये किलो है, मंडी में जाओ चालीस रुपये किलो है, प्याज पचास रुपये किलो है।
जी। हम्म।
ये किसके लिए? किसान के लिए। यदि किसान इन चीज़ों को स्टोर करे, मैं कहता हूँ यदि सरकार को चाहिए कि हमारी को कि हम बड़े बड़े स्टोर बनाएं, कई भाई कई बार तो ऐसे शिमला मिर्च पाँच रुपये किलो बिकती है, उसे स्टोर किया जा सकता है।
जी। जी। जी।
प्याज है, प्याज को तो खैर अलग तरीके से किया जा सकता है, आलू का स्टोर किया जा सकता है।
जी।
इन चीज़ों में बहुत ज़्यादा इनकम कर सकते हैं। और ये होना चाहिए कि हमने किस चीज़ की कितनी ज़रूरत है, उसके हिसाब से खेती होनी चाहिए, जैसे इसराइल में होती है।
जी। बिल्कुल।
तो मुझे लगता नहीं है जब तक हम खेती को बिजनेस नहीं समझते, मुझे नहीं लगता।
हाँ हाँ। हाँ।
और खेती एक ऐसी चीज़ है जिससे पूरे देश का भला हो सकता है, बाकी कोई भी सिस्टम नहीं है।
मित्तल साहब, आपने बिल्कुल जो बात कही है बिल्कुल जायज़ बात कही है कि कि, कि कोल्ड स्टोर बनने चाहिए किसानों के लिए, ऐसे जो लोकल स्थानीय स्तर पर दिल्ली के आसपास जो हरियाणा लगता है। और मैं इसके साथ ही एक बात और दर्शकों की जानकारी के लिए भी बता दूं श्रोताओं को कि अमूल एक ऐसा प्रोडक्ट बना जो कोऑपरेटिव मूवमेंट की एक बड़ी आइडियल कंपनी बनी देश भर के लिए, लेकिन उस लाइन उस लाइन के ऊपर हरियाणा गवर्नमेंट या सेंटर की गवर्नमेंट नहीं चल रही। आप बात कर रहे हो कोऑपरेटिव आंदोलन की, और अगर आपकी ये राय हमारे दर्शकों के, हमारे चैनल के माध्यम से ऊपर जाए तो ये कोऑपरेटिव की जो आपने कही है ये मूवमेंट चल सकती है।
देखो, मैं हरियाणा के दर्शकों को एक बात कहना चाहता हूँ सर, मैं ये आपने बहुत अच्छा पॉइंट पकड़ा।
जी।
एक कहावत है हरियाणा के अंदर, देश में देश हरियाणा जित दूध दही का खाना।
हम्म, जी।
कई बार मुझे कसम से शर्म महसूस होती है जब मेरे, मैं भी लड़कों को बोलता हूँ अरे दूध की थैली लेके आना, कई बार पंचकुला जरूरत पड़ जाती है, वो अमूल का दूध उठा के लेके आता है।
हम्म। हम्म हम्म, जी।
एक कमाल की बात है, कहाँ तो हरियाणा का दूध पूरे देश में सप्लाई होना चाहिए था, और कहाँ हमारे वेरका का भी दूध आता है, अमूल का भी आता है, मदर डेयरी का भी आता है।
जी जी। हम्म जी।
और मैं हैरान हूँ कि हरियाणा जो दूध दही के लिए जाना जाता था, आज हम दूस, दूसरे स्टेटों का दूध आता है, थैली में आता है, हम पी रहे हैं।
हाँ हाँ। हम्म।
तो इसका मतलब है कि हम लोग उसको जो वो थी, जो दूध की क्रांति थी, उसके अंदर हम कामयाब नहीं हुए।
जी। हम्म। जी जी।
और जबकि हम पूरी दुनिया को हमारे दूध के प्रोडक्ट बेच सकते थे, गेहूं थी।
हम्म हम्म हम्म
अब कई बार लोग कहते हैं कि हमारे चावल होता है, खुद मोदी जी कह चुके हैं जो चावल के छिलका होता है और पॉलिश होती है उसका घी बहुत कीमती और कामयाब है, सबसे ज़्यादा सेलर हरियाणा के अंदर है।
हम्म जी।
जो उसकी किड़की होती है, उसके कुरकुरे, ये चीज़ें बनाई जा सकती हैं। लेकिन पता नहीं हम क्यों उन चीज़ों की तरफ ध्यान ही नहीं देते।
जी बिल्कुल,
हम लोगों ने एक सिस्टम बना दिया कि एक बार गेहूं बोएंगे, एक बार धान बोएंगे, बाजरा बोएंगे, सरसों बोएंगे, लेकिन हम टेक्निकल जो सब्जियां हैं, मान लो फल फ्रूट है या कोई दूसरी चीज़ें, उन हाँ दालें हैं,
यह गलत है। उनके एमएसपी नहीं लगते, प्रॉब्लम ये है। नहीं, वो इसलिए कर रहे हैं कि एमएसपी जो है वो धान और जो ये ठीक है, आप दूसरी मोटी जो अनाज है उसकी बात कर रहे हो, धान पे और एमएसपी तो पक्का है ना कि वो बिकता है, सही रेट मिलते भी रेट है। लेकिन जो बाकी जो आप कहते हैं फसलों पे वो ठीक है, मक्का पे भी पीछे सीएम साहब ने कहा मक्का बीजने के लिए लोगों को प्रोत्साहित किया, लेकिन सवाल वही जो बाजरे वाली बात आपने चिट्ठी लिखी है।
डेढ़ डेढ़ लाख रुपए सर, मैंने खुद झज्जर में गया, वहाँ पे अमरूद के जो बाग लगा रखे हैं, उन किसानों ने मेरे को बताया कि हम डेढ़ लाख से लेके दो लाख रुपए तक का कमा लेते हैं साल में।
जी। जी।
और जो यहाँ पे की बात करते हैं गेहूं की रिस्की, ये सत्तर अस्सी हजार भी नहीं कमा पाते, एक लाख की तो फसल ही बेचते हैं बेचारे।
ओके। किन्नू आजकल बड़ा चल रहा है।
किन्नू तीन तीन लाख का निकल जाता है, अमरूद है हिसार साइड में देख लो, यानी कि कोई चीजें तो कामयाब है, लेकिन वो वेट नहीं करना चाहते तीन चार साल की।
जी। हाँ, जैसा मैंने आपको बताया कि मैं बाद में भी बताऊंगा इनकी जो इनके बारे में कि, किस किस पद पे आजकल ये तैनात रहे हैं हरियाणा सरकार में, जो मैंने शुरू में आपको भूमिका में भी कहा था। रॉकी मित्तल जी जो हरियाणा में स्वर्ण जयंती जो एक मूवमेंट जो है हरियाणा की, उसमें एडवाइज़र रहे और उसके बाद इनके काबिलियत को देखते देखते हरियाणा सरकार ने फिर इनको प्रोजेक्ट डायरेक्टर बना दिया सुधार का। और उसके दौरान इन्होंने काफ़ी कई जगह रेड की, जो गरीब लोग हैं या किसान लोग हैं जिनके साथ ज़्यादतियाँ होती हैं, मौके पे जाके, जैसे कहते हैं मौके पे छापा मारकर इन्होंने वो जो जो बुराइयां हैं उनको दूर करने का काम भी किया। आजकल रॉकी मित्तल चेयरमैन हैं स्पेशल पब्लिसिटी हरियाणा के, और ये जो है मुख्यमंत्री, ये तो स्वाभाविक है कि मुख्यमंत्री अगर पसंद करते हैं या दूसरी सरकार के जो पार्टी के लोग हैं, मोदी साहब हैं, इनको पसंद करते हैं, इसीलिए ये निरंतर ऊंची ऊंची सीढ़ियां जो है चढ़ते जा रहे हैं। तो मैं अपनी बात को समापन करने से पहले रॉकी जी, मैं चाहूँगा कि एक प्यारा सा कोई आप अपना कोई गीत, कोई ऐसी चीज़ जो बड़ी आपको लोकप्रिय भी रही हो, दो लाइनें चलाएंगे, उसके बाद अपनी बात को वो संदेश हो जाएगा इसका।
अभी अभी दोस्तों मेरा एक गाना आया था, छुप छुप rahulgandhi यारो खूब रोता है, सपनों में दिखता मोदी ना राहुल सोता है। और अभी कई लोग कहते हैं जो चाइना की बात आती है, और मैं ओवैसी का एक इंटरव्यू देख रहा था, कहता पीओ के पीओ के करते हो, चाइना की बात क्यों नहीं करते? मैंने उनसे पूछा कि पाकिस्तान वाले के उसे तुम्हारे सगे संबंधी हैं, बाप लगते हैं, जो तुम पीओके की बात नहीं करना चाहते। हम पीओके पे भी कब्जा करेंगे। और देखो नेहरू जी के टाइम में जो चोटियों पे कब्जा चाइना वालों ने किया था, आज वहाँ पे भारतीय सेना है।
सुना दीजिए गाना।
और जब भारतीय सेना की बताता हूँ, मोदी जी ही कैसे हैं जो चाइना की आंखों में आंख डालकर बात करते हैं।
जी जी।
अभी मेरा एक गाना आने वाला है, बासठ वाला हिंद नहीं चाइना को समझा दिया, बासठ वाला हिंद नहीं चाइना को समझा दिया, जो नेहरू से छीनी थी चोटियां उन पे तिरंगा फहरा दिया।
धन्यवाद रॉकी जी, ये थे जिन्होंने अपना अभी अपना लास्ट में जो अपना फन दिखाया है आपको। तो जो साहित्यकार होते हैं, कवि होते हैं, इनका चाहे देश की आज़ादी की बात हो या देश को सही रास्ते पर ले जाने की बात हो, उनका बड़ा योगदान रहता है। तो हम रॉकी जी आपके बहुत बहुत आभारी हैं, वो बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। आगे फिर मिलेंगे किसी नई शख्सियत के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।